Munger University द्वारा इस वक्त एक बहुत बड़ी खुशखबरी निकल के आ रही है कि सत्र 2020 टू 23 यानी कि पार्ट टू का एग्जामिनेशन सेंटर एंड प्रोग्राम को जारी कर दिया गया है। तो कब से आपका एग्जाम स्टार्ट होने वाली है, कहाँ आपका सेंटर पड़ा है, आइए आज के इस वीडियो के माध्यम से पूरे डिटेल के साथ जानकारी देने वाला हूँ। नमस्कार दोस्तों, मैं हूँ बबलू और आप देख रहे हैं maa Lila telecom. सबसे पहले दोस्तों यहाँ आप देख सकते हैं कि एग्जामिनेशन बीस दो दो हज़ार तेईस की है, जो आज की ये नोटिफिकेशन है और अभी अभी जारी हुआ है। Programme for bachelor part two subject subject general examination, यानी कि ऑनर्स और जो भी जनरल की एग्जाम होती है उसका डेट इसमें लिखा हुआ, मेंशन किया हुआ। आपका एग्जाम जो है स्टार्ट होगी ग्यारह तीन दो हज़ार तेईस को, सैटरडे से एग्जाम शुरू होगी, जो दो शिफ्ट में एग्जाम लिया जाएगा, second shift and first shift. तो सेकेंड शिफ्ट में, फर्स्ट शिफ्ट में पहले बात कर लेते हैं कि किसका एग्जाम होगी, B A B com R B Hindi सौ नंबर्स की, और जो सेकेंड शिफ्ट में होगी B A R B non Hindi सौ मार्क्स की होगी। उसी तरह से यहाँ आप देख सकते हैं कि जो इसका एग्जाम होगी तेरह तारीख को B S C B com non Hindi पचास नंबर की हिंदी और पचास नंबर की इंग्लिश की एग्जाम्स होगी, और जो उर्दू रखे हैं उसके लिए भी होगा, बंगाली रखे हैं उसके लिए भी होगा। सेकेंड शिफ्ट में आर्ट्स वालों के लिए होगी जो पचास नंबर की इंग्लिश, पचास नंबर की हिंदी और भी सब्जेक्ट जैसे कि उर्दू बंगाली रखें उसका एग्जाम्स इस तरह से आपका एग्जाम लिया जाएगा। चौदह तारीख की बात करते हैं तो बीएससी जूलॉजी पेपर टू और बीए साइकोलॉजी पेपर टू की होगी। सेकेंड शिफ्ट में बीए ऑन होम साइंस का और बीए आईआरपीएम पेपर टू की होगी। इस तरह से आप अपना सब्जेक्ट को चेक कर सकते हैं कि मेरा कब कब एग्जाम्स है। अब बात करते हैं, थोड़ा इसके नीचे स्क्रॉल डाउन करिएगा तो यहाँ आपका एक प्रोग्राम मिलेगा, जैसे कि एग्जामिनेशन नोटिस फॉर दो यानी कि दो सौ सैंतीस bachelor honours part two examination दो हज़ार तेईस सेशन बीस टू तेईस वालों के लिए, ऑनर्स सब्जेक्ट के लिए फॉलोइंग the programme. यहाँ आपको इस तरह के सब्जेक्ट जैसे कि ग्रुप ए में मैं बताता हूँ, ग्रुप ए में कैसे आपको जानना है कि कब से एग्जाम, एग्जाम तो स्टार्ट होगी ग्यारह तीन दो हज़ार तेईस सैटरडे से। तो सबसे पहले आपको ग्रुपिंग देखना है। ग्रुपिंग में ग्रुप ए में क्या होगी, फिजिक्स की होगी, केमिस्ट्री की होगी, बॉटनी की होगी, जूलॉजी की, मैथमेटिक्स एंड इकोनॉमिक्स की होगी। ग्रुप ए में आपको इस तरह से सेलेक्ट करना है। उसी तरह से ग्रुप बी में अगर आप सेलेक्ट करते हैं तो commerce, psychology, economics, RPM, English and music. Group C में देख सकते हैं कि Hindi, Bengali, Gandhian thought, politician, science, इस तरह से आपको सब्जेक्ट को सर्च कर लेनी है। ग्रुप डी में अगर मैं सर्च करता हूं तो हिस्ट्री, साइकोलॉजी, होम साइंस, यहाँ आपका संस्कृत, इस तरह से ग्रुप ग्रुपिंग सर्च कर लेना है। आप देख सकते हैं कि ये जो सत्ताईस तारीख से जो एग्जाम स्टार्ट होगी, सत्ताईस तारीख को क्या है, सत्ताईस दो 2023 यानी कि मंडे मंडे से जो 27 तारीख से एग्जाम स्टार्ट होगी वो क्या है, ऑनर्स वालों के लिए है। ऑनर्स वालों के लिए फर्स्ट शिफ्ट में आपका क्या होगा, ग्रुप ए का होगा और सेकेंड शिफ्ट में ग्रुप बी का होगा, जो पेपर थर्ड लिया जाएगा और पेपर इसमें भी ग्रुप ए में थर्ड लिया जाएगा। 27 से एग्जाम स्टार्ट होगी ऑनर्स वालों के लिए और 28 को आपका क्या होगा, ग्रुप सी का जो भी पेपर है पेपर थर्ड होगी और ग्रुप डी में भी पेपर थर्ड लिया जाएगा। इस तरह से आपका एग्जामिनेशन स्टार्ट होगी ग्रुपिंग वाइज का, group A B C D करके। अब आइए आपको एग्जामिनेशन सेंटर के लिए आपको पता करना है कि ऑनर्स और जो सब्सिडी के लिए मेरा सेंटर कहाँ गया है, उसके लिए आपको सर्च करना है। यहाँ आप देख सकते हैं कि एग्जामिनेशन ऑफ सेंटर यानी कि इस कॉलेज का सेंटर कहाँ पड़ा हुआ है, इस कॉलेज में पड़ा हुआ है। यहाँ उसका जो प्रिंसिपल होती है उसका नाम दिया गया है। तो R D and D J college Munger का सेंटर कहाँ पड़ा है, B R M college Munger में पड़ा है। इसी तरह से आपको सर्च कर लेनी है। मैं एक और दिखाता हूँ, जैसे कि ये कौशी कॉलेज खगड़िया का कहाँ पड़ा है, महिला कॉलेज खगड़िया, के डी एस कॉलेज खगड़िया। इस तरह से आपको कॉलेज को सेलेक्ट कर लेनी है। उस तरह से आप देख सकते हैं कि नंबर नंबर में दिया गया है ऐसे ही कॉलेज जमुई, जमुई में कितने कॉलेज का सेंटर पड़ा है, के के एम कॉलेज जमुई का, S P M W college Jamui और पी पी वाई कॉलेज जमुई का पड़ा है, ऑनर्स के लिए इसमें पड़ा हुआ है। इस तरह से आप अपना सब्जेक्ट वाइज से सेलेक्ट कर सकते हैं और अपना कॉलेज को देख सकते हैं कि मेरा सेंटर कहाँ पड़ा है। I hope अगर ये वीडियो आपको अच्छी लगी तो लाइक कर दीजिएगा, अपने दोस्तों के साथ शेयर भी कर दीजिएगा। मिलते हैं अगले वीडियो में नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए हमें दें इजाज़त, बना रखें ख्याल, टेक केयर, बाय बाय।